Hello friend, NaturoPathy Clinic में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर सूखी खांसी जैसी समस्या हो गई है, हम खांसते खांसते एकदम से पस्त हो जा रहे हैं, पसलियों में बहुत ज़ोरों से दर्द होने लग रहा है और खांसी आ रही है तो पाँच मिनट दस मिनट कंटिन्यू दो मिनट ऐसे आप परेशान हो गए हैं, तो उसका ट्रीटमेंट हम कैसे करेंगे। Self treatment acupressure point पर प्रेशर दे करके हम कैसे ठीक कर सकते हैं, कैसे हमें मैग्नेट अप्लाई करना है, कैसे सीड थेरेपी अप्लाई करना है, इन सारी बातों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखें। तो आइए हम देख लेते हैं कि वो Acupressure पॉइंट कहाँ पे है। तो आइए हम देख लेते हैं कि हमारे हाथों में वो Acupressure पॉइंट कहाँ पे है जिससे हम सूखी खांसी की समस्या को ठीक कर सकते हैं इसमें magnet tharepy अप्लाई करके। तो ये Acupressure पॉइंट मैंने ब्लैक कलर का जहाँ पे मार्क दिया है, इस Acupressure पॉइंट का नाम है C V sixteen acupressure point. इस Acupressure पॉइंट पे आपको magnet tharepy अप्लाई करनी है। उसके लिए चाहिए आपको पेपर टेप और एक चक्रा मैग्नेट चाहिए। तो जो हमारे स्किन को टच होगा, जो मैंने Acupressure पॉइंट ब्लैक कलर का मार्क देख के बताया है, वहाँ पे जो स्किन को टच होगा ये ये कलर होगा और जो बाहर से दिखेगा ये ये वाला कलर होगा। तो मैं आपको लगा के दिखा देती हूँ इस पे। तो इसको आपको लगाना कितने टाइम तक है, छः से आठ घंटे के लिए। ऐसे ये मैंने जो देखिए पेपर टेप में चिपका के रखा है, तो इसको इस पर अप्लाई ऐसे करना है, मैं आपको लगा के दिखा देती हूँ। तो आपको दिख रहा होगा कि मैंने कैसे अप्लाई किया है। ये मैग्नेट जो बाहर से विजिबल है वो ये कलर दिख रहा है, स्किन को टच है वाइट और येलो। ऐसे ही आपको भी लगाना है। ये बाईलेटरल आपको दोनों हाथों में लगाना है, सेम जगह पे, राइट हैंड में भी सेम जगह पे लगाना है। इस ट्रीटमेंट को छः से आठ घंटे के लिए लगा के रखिए। तो जो आपको ये सूखी खांसी की प्रॉब्लम हो गई, पसलियों में दर्द होने लगा है खांसते खांसते, तो आपको राहत आना शुरू हो जाएगा। ये ट्रीटमेंट आप तब तक करें जब तक ये प्रॉब्लम आपकी ठीक ना हो जाए। ज़्यादा से ज़्यादा चार से पाँच दिनों के अंदर आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अगर आपके पास चक्रा मैग्नेट नहीं है तो आप इस पे होम रेमेडी ट्रीटमेंट से, उसके लिए मेथी का दाना और पेपर टेप चाहिए। तो आप पेपर टेप पे मेथी के दाने को ऐसे लगा के, जो मैंने ब्लैक कलर का मार्क दिया है यहाँ पे आपको लगा के रखना है। लेकिन मेथी के दाने को लगा के इस बात का ध्यान रखना है आपको कि जब भी आप इसको यहाँ पे लगाएं अपने Acupressure पॉइंट पे, तो इसको आपको प्रेशर देना होगा। हर पंद्रह मिनट बाद, बीस मिनट बाद आप इसको अच्छी तरीके से प्रेशर देते रहेंगे। प्रेशर देंगे तभी ये पॉइंट को स्टिमुलेट करेगा, तभी आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। और ज़्यादातर ध्यान दें कि अगर आप लगा लिए इसको तो ये गीला ना होने पाए, क्योंकि गीला होने की वजह से ये सीट फूल जाएगा तो फिर अपना ये काम नहीं करेगा, उस पॉइंट पे प्रेशर नहीं जाएगा, तो आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं होगी। इसलिए आप इसको रात को सोते टाइम पे लगा के रखिए और इस पॉइंट को प्रेशर देते रहें हर आधे घंटे बाद। देखिए मैंने मेथी के दाने को यहाँ पे लगा लिया है, तो इसको भी आपको सेम जैसे चक्रा मैग्नेट दोनों हाथों में लगाना है तो वैसे इसको भी दोनों हाथों में लगाना है, left and right same place पे। और इसको आप स्टिमुलेट करने के लिए ज़रूर प्रेशर देते रहें।
अगर आपने मेथी का दाना अप्लाई किया है तो आप हर सुबह उठने के बाद उसको आप फेंक दें, क्योंकि मेथी का दाना वन टाइम यूज कर सकते हैं आप, या तो कोई भी सीड अगर ले रहे हैं तो आप वन टाइम यूज करेंगे तो आप इसको फेंक दें। दूसरे दिन फिर आप दूसरे मेथी के दानों को दूसरे टेप में लगा के आप वापस से अप्लाई करें। आप भी किसी समस्या से परेशान हैं तो कमेंट में ज़रूर हमारे साथ शेयर करें। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you.